नमस्कार साथियों, आज हम बात करेंगे जॉर्जिया के बारे में, एक नया देश जिसके बारे में बोल सकते हैं यूरोप कंट्री है और ये देश है सबको मौका दे सकता है। जिन आप लोगों का अगर सपना है यूरोप जाना तो ये वीडियो आपको देखना जरूरी है, इसमें डिटेल से बताएंगे। जॉर्जिया है ना, तुरंत आपको वीजा भी मिल सकता है, सस्ता जॉब मिल सकता है, पचास तक सैलरी मिल सकती है। यूरोप जाने का सपना ये देश आपका पूरा कर सकता है। ये अगर इस देश में आप जाते हैं तो आपको क्या प्रोसेस होगा, क्या कितना चार्ज लगेगा, कितनी सैलरी हो सकती है, ऑनलाइन ऑफलाइन अप्लाई कैसे कर सकते हैं, डिटेल से इस वीडियो में जानिएगा। फिर भी आपको लगता है कुछ डाउट तो कमेंट करिएगा, नेक्स्ट वीडियो अपना थर्ड चैनल AshokLLB पे आंसर मैं आपको दे दूंगा। तो शुरुआत कर लेते हैं। ये जॉर्जिया आपको दिख रहा होगा, हालांकि एक तीसरा AshokLLB क्यों पर मैंने ये वीडियो डाला था, इस पर और अलग डिटेल बताएंगे, वो नहीं बताई थी, अलग डिटेल पे बात करेंगे। ये है जॉर्जिया। जॉर्जिया की कुल आबादी अगर देखा जाए ना तो अड़तीस लाख है मात्र, यानी चालीस लाख भी भाई साहब पूरी नहीं है। और बड़ी बात यह है कि ये आबादी है दो हज़ार तेईस की, ठीक है जी। और दो हज़ार तेईस से अगर बात करें उन्नीस सौ तिरानवे में, उन्नीस सौ तिरानवे में इसकी पॉपुलेशन थी पचास, पाँच, पचास लाख, यानी घट के ये पॉपुलेशन कम हो गई, समझ रहे हैं। पचास लाख से दो हज़ार तिरानवे से आते आते अड़तीस लाख ही बची है। और ये जॉर्जिया पार्ट हुआ करता था सोवियत संघ का, जो उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में ही आजाद हुआ था। उन्नीस सौ इक्यानवे में जब आपको पता है रशिया का, सोवियत संघ का विघटन हुआ था, पंद्रह अलग अलग कंट्रीज बन गई थी, ये जॉर्जिया भी उसी का पार्ट था, इसलिए वहां पे रशियन भी यहाँ पे बोली जाती है। और अभी भी रशिया ने फिर आपको पता है लड़ाई करके अभी तो उसके बाद में लगभग बीस प्रतिशत हिस्से पे कब्जा कर रखा है रशिया ने। हालांकि रशिया का ही पार्ट हुआ करते थे सब देश, यूक्रेन भी उसी का पार्ट है। उसके बाद में यहाँ पे अगर बात करें तो ये यूरोप में शामिल, वैसे तो ये एशियन कंट्री के अजरबैजान के इन देशों के नजदीक है, लेकिन ये यूरोप में शामिल है। यहाँ पे सैलरी आपको डॉलर में मिलती है। दूसरी बात, अच्छी बात यह कि इस देश में लगभग दस हजार इंडियन लोग अभी तक मेरे हिसाब से रहते हैं। यहाँ पे आप ऑनलाइन भी अप्लाई कर सकते हैं, मैं वेबसाइट बता दूंगा, या फिर ऑफलाइन भी अप्लाई कर सकते हैं जॉब के लिए। बहुत सारे मैन पावर ऑफिस हैं जो यहाँ का काम करती है। और दूसरी बात, बड़ी बात यह कि यहाँ पे पिचासी परसेंट जो पॉपुलेशन है वो क्रिश्चियन है और बाकी दस परसेंट के करीब मुस्लिम है, बाकी अदर आ जाती है। सैलरी की अगर यहाँ पे करेंसी की बात करें तो रूबल, इंडिया रूबल अगर बात करें एक का, तो इंडिया का भाई साहब एक बनता है। और ये उसी देश का एक अलग हुआ पार्ट है जॉर्जिया, जो एक लारी का इंडियन करेंसी में लगभग तीस या इकतीस रुपए बनता है। यानी एक रूबल का एक रुपया बनेगा, एक लारी का तीस रुपए बनेगा। यानी इसकी जो करेंसी है वो मजबूत है। और पिछले छह सालों में यहाँ पे जो लोग रह रहे हैं ना, उनकी सैलरी में, इनकम में जस्ट डबल का इजाफा हुआ है। आप समझिए इस बात को। तो मतलब जल्दी से ग्रोथ करने वाली कंट्री आने वाले समय में शेंगेन में शामिल हो जाएगा, पूरी कोशिश ये कर रहा है। सेफेस्ट कंट्री में भी माना गया है, जैसे दुबई वगैरह सेफ कंट्री है ना, वैसे वैसा भी इसको सेफ कंट्री माना गया है। यहाँ पे विजिट वीजा जाना आप लोगों के लिए आसान हो सकता है, क्योंकि आपको ई वीजा आपको लेना होता है, पासपोर्ट में लगाने की जरूरत नहीं पड़ती है, तो आसानी से जा सकते हैं। लेकिन कोई एजेंट अगर आपको बोल देता है वैसा विजिट टू वर्क चले जाओ, वहां पे हम आपका जॉब लगवा देंगे, परमिट कन्वर्ट करवा देंगे, टीआरसी लगवा देंगे, तो उनके चक्कर में मत आना, क्योंकि ऐसा निन्यानवे परसेंट नहीं होता। जो ऐसा बोलते हैं, दावा करते हैं, तो ये मान के चलिए कि वो झूठ है। ना ही तो आपका टीआरसी बनेगा और ना ही आपका वर्क परमिट वीजा लगेगा। वैसे टीआरसी की देखा जाए तो एक साल का टीआरसी बनता है। वीजा चार्जेस की बात करें तो वैसा विजिट वीजा इस देश का मात्र आपको पांच छह हजार के समथिंग एवरेज बता रहा हूं, पांच छह हजार में विजिट वीजा मिल सकता है। सिक्स मंथ वैलिड होता है, एक महीने तक वहां पे इस देश में रुक सकते हैं।
और यहाँ पे पीआर अगर आप मान लो वर्क परमिट में चले जाते हैं, पीआर के लिए एलिजिबल कोशिश करते हैं, तो ये देश छः साल रेगुलर रहने के बाद आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और सबसे बड़ी बात पता है इंडिया के लोग किस जॉब में जा रहे हैं? इंडिया के जो किसान है ना, पंजाब के, हरियाणा के, वो लोग सबसे ज़्यादा इस देश में जा रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे ज़मीन बहुत सस्ती है। आप यकीन करना कि पंजाब में एक हेक्टेयर ज़मीन अगर आपने बेचा तो कितने पैसे में पड़ेगा, और वहाँ पे ये ज़मीन इंडिया से दस गुना सस्ती मिल सकती है। तो लोगों ने काफ़ी सारी ज़मीन वहाँ पे खरीद रखी है। इंडियन जो किसान हैं और अच्छा खासा वो अपना कृषि से रिलेटेड जॉब करते हैं, बिजनेस करते हैं। इसको देखते हुए अपने टाटा पावर है, इंडिया का जो कंपनी है, ब्रांड है, उन्होंने भी लगभग 280 मिलियन डॉलर का इन्वेस्ट इस देश में किया हुआ है, अभी लेटेस्ट में किया है जॉर्जिया में। हालांकि इस देश अगर आप जाते हैं ना, देखिए यूरोप कंट्री है, सस्ता है, रशिया से भी सस्ता पड़ता है भाई साहब। रशिया से हालांकि एक का वन टू वन ही होता है, एक रूबल एक इंडियन करेंसी, एक लारी तीस इंडियन रुपए हो गए, लेकिन रशिया से मुझे जहां तक लगता है ये देश आपको सस्ता पड़ सकता है। और भी बहुत सारी कंट्रीज है उनसे भी ये सस्ता पड़ सकता है, रहना, खाना, अकोमोडेशन वगैरह, घूमना फिरना जो भी है। एक वैकेंसी आई थी जॉर्जिया में अर्जेंट रिक्वायरमेंट फॉर कुछ मैन पावर ऑफिस में, तो यहाँ पे एक एवरेज आपको तनख्वाह सिविल इंजीनियर देख सकते हैं बारह सौ यूएसडी है, और इलेक्ट्रिकल है 1200 यूएसडी है, सेफ्टी ऑफिसर 950 है, हेवी डीजल मैकेनिक 800 है, जनरल हेल्पर है 700 है। तो कहने का मतलब एक एवरेज सैलरी की बात करें तो भाई साहब चालीस हजार से लेके पचास हजार रुपये नॉर्मल जो जॉब है हेल्पर टाइप का, जिसमें सब कैटेगरी के जॉब आ जाते हैं ऑल ओवर, वो जॉब में चालीस पचास हजार रुपये तक सैलरी कमा सकते हैं। हालांकि यहाँ पे सात सौ डॉलर थोड़ा मुझे ज़्यादा दिखाई दिया, इतनी सैलरी नहीं मिलती है। एवरेज चालीस से पचास हजार रुपये इस देश में तनख्वाह आपको मिल सकती है। वीज़ा अगर टाइमिंग की बात करें तो दो ढाई महीने में आपका वर्क परमिट वीज़ा हो सकता है, किसी मैन पावर ऑफिस से अप्लाई करते हैं तो। अब चार्जेज की बात करें तो भाई साहब यूरोप नाम आता है तो आपको पता है चार्जेज इनके बढ़ जाते हैं, हालांकि इतना पैसा नहीं लगता, लेकिन फिर भी दो ढाई लाख रुपए में अगर आपको कोई ऑफिस भेज रही है, मैन पावर ऑफिस ध्यान रखिएगा, मैन पावर होना चाहिए। यहाँ पे इनका डिटेल है जो मैंने हाइड कर रखी है, मैन पावर ऑफिस होनी चाहिए। अगर वहां के थ्रू आप जाते हैं तो आपको दो से ढाई लाख रुपए में काम बन सकता है, चालीस से पचास हजार रुपये सैलरी हो सकती है, एक साल का आपको वीजा मिलेगा। टीआरसी लेना जरूरी है। कोई अगर आपको विजिट में बोलता है हम टीआरसी वो करवा दें तो भाई बोलते ठीक है पहुंचा दे वहां से, इंडिया से सीधी डायरेक्ट फ्लाइट जाती है, ठीक है जी, जॉर्जिया, तो आप वहां पहुंच जाओ, विजिट वीजा तो आसानी से मिल जाएगा, वहां टीआरसी लगवा दो और पैसा ले लो, एजेंट से ऐसे डील कर सकते हैं आप। बाकी इसमें यहीं पे थोड़ा झोल हो जाता है। अब आपको लगता है नहीं जी हम तो ऑनलाइन अप्लाई कर लेंगे, हमारे पास इतना पैसा नहीं है, तो देख सकते हैं top job website Georgia country की है, लुकिंग ऑनलाइन जॉब आप जॉर्जिया की कर सकते हैं, ट्राई कर सकते हैं। ये पांच वेबसाइट है, इसको मैं यूट्यूब जो वीडियो के नीचे जो डिस्क्रिप्शन है वहां पर भी आपको शेयर कर दूंगा। वन टू थ्री फोर और फाइव, ये पांच वेबसाइट ऐसी हैं जहां पे आप ओपन करिए, अपने लाइक जॉब सर्च करिए और सीवी वगैरह जो यूरोपास आपके पास है वो डाल के आप अपना कोशिश कर सकते हैं। ये काम आपका फ्री का है भाई, इसमें कोई चार्जेस नहीं लगता है। अगर कोई आपसे पैसा मांग लेता है तो भैया उसका आपको खुद को ध्यान रखना पड़ेगा। और बाकी अगर आप ऑनलाइन फ्री का है और अगर एजेंट के थ्रू करवाते हैं तो आपका दो ढाई लाख और तीन लाख रुपए तक भी लिया जा सकता है।
पचास हज़ार रुपये सैलरी मान सकते हैं। यूरोप में जाने का सबसे आसान कंट्री आप मान सकते हैं, क्योंकि सब देशों में कोशिश तो सब यूरोप की करते हैं, लेकिन इतना आज के टाइम में वीज़ा नहीं मिल रहा है क्योंकि भीड़ बढ़ रही है। तो ये देश आपको मौका दे सकता है, शर्त यह कि आपको भेजने वाला बंदा सही हो। चालीस पचास हज़ार तक की तनख्वाह। बात देखिए, ये शेंगेन में जाने वाला है, आने वाले समय में हो सकता है दो हज़ार पच्चीस में चला जाए। इस देश में अगर आप जाके बैठ गए जॉर्जिया में, तो जैसे ये शेंगेन में शामिल होगा, आप ऑटोमेटिक उनतीस तीस देशों में जाने के लायक बन जाएंगे। आपके पास टीआरसी होगी, आपके पास वर्क परमिट होगा, आगे आप मूव हो सकते हैं, आगे आपको चांस मिल सकता है। और देखिए, इन देश में जाने वाले भाई साहब कोई तकड़े तो जाएंगे नहीं, जिनके पास पैसा तकड़ा है, जिनकी एजुकेशन तकड़ी है, वो तो नहीं जाएंगे। नॉर्मल आदमी जिनके पास पैसा नहीं है, ब्याज भी उठा के लेके जाएगा जाएगा या फिर आपके पास बहुत कम पैसा है, उन लोगों के लिए सुनहरा अवसर हो सकता है। दो ढाई तीन लाख में ऑफलाइन अगर आप किसी एजेंट के थ्रू करते हैं तो इतने में काम बन जाता है। बाकी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म तो ओपन है, कोई भी किसी भी देश का अप्लाई आप कर सकते हैं, लेकिन उसमें थोड़ा लंबे समय तक कोशिश करनी पड़ेगी। ये नहीं है कि आपने दस जगह अप्लाई कर दिया, आराम से बैठ गए, हमारा तो सर नंबर नहीं आ रहा है, हमें कोई रिस्पॉन्स नहीं दे रहा है, ऐसे रिस्पॉन्स भाई साहब नहीं मिलता। जेन्युइन वेबसाइट होनी चाहिए, जेन्युइन सिस्टम होना चाहिए, अच्छा सीवी बनना चाहिए, तब जाके तब भी चांस है। गवर्नमेंट जॉब अप्लाई तो सब करते हैं, लगते कितने हैं, सेम कंडीशन इसमें लागू होती है। फिर भी आपके मन में कोई डाउट है तो आप कमेंट करिएगा, नेक्स्ट वीडियो में आप कोशिश करेंगे उसका आंसर देने की। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अच्छी जानकारी के साथ। जय हिंद, जय भारत।